नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। नवरात्रि के अंतिम दिन यानी कि नवरात्रि की महानवमी को मां सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। ऐसा मानते हैं कि इस दिन मां दुर्गा की पूजा करने से जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलती है, हर सिद्धि की प्राप्ति हो जाती है। बस आपको नवरात्रि के अंतिम दिन मध्यरात्रि में कुछ काम कर लेना है, जिंदगी संवर जाएगी, धन की प्राप्ति भी बहुत आसानी से आपको हो जाएगी। बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे नवरात्रि की महानवमी के दिन मध्यरात्रि में जलाए मां के सामने एक दिया, धन आने लगेगा। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। नवरात्रि के नौवें दिन मां सिद्धिदात्री की उपासना की जाती है। इनकी पूजा करने से नवरात्रि के नौ दिनों का फल प्राप्त हो जाता है, जीवन में सफलता और विजय प्राप्त होती है। इस दिन देवी की उपासना अवश्य करना चाहिए। अगर आपके हाथ में पैसा नहीं टिकता है, आर्थिक रूप से परेशान है या नौकरी नहीं मिल रही है, तो नवमी की रात आपको एक छोटा सा उपाय करना है, हर चीज की प्राप्ति आपको बहुत आसानी से हो जाएगी। नवरात्रि के अंतिम दिन मध्यरात्रि के समय मां के समक्ष दीपक जलाएं, मां को नौ कमल के फूल अर्पित करें। इसके बाद मां को नौ तरह के खाद्य पदार्थ भी अर्पित करें। उसमें आप ड्राई फ्रूट ले सकते हैं, फल ले सकते हैं, मिठाई ले सकते हैं। इसके बाद इन चीज़ों को अर्पित करने के बाद मां के एक मंत्र ओम ह्रीं दुर्गाय नमः का जाप करें, यथाशक्ति जाप करें। या दूसरा मंत्र है नवार्ण मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। इन दो मंत्रों में जो मंत्र आपको अच्छा लगे उस मंत्र का यथाशक्ति जप कीजिए। इसके बाद अर्पित किए हुए कमल के फूल को लाल वस्त्र में लपेट करके अपने जो जहां आप धन रखते हैं, जहां आपका कैश बॉक्स है, वहां आप रख दीजिए। इसके बाद अगले दिन खाद्य पदार्थ प्रसाद के रूप में वितरण कर दीजिए। नवरात्रि के अंतिम दिन रात के समय ये उपाय करने से आपको धन की प्राप्ति निश्चित रूप से होती है, नौकरी मिल जाती है, आर्थिक रूप से जितनी सारी परेशानी है सारी परेशानी भी आपके जीवन से खत्म हो जाती है। नवरात्रि के अंतिम दिन यानी कि नवमी के दिन हवन करने का भी विशेष लाभ होता है। जब आप हवन करते हैं और हवन के साथ कुछ उपाय करते हैं तो इसका फल कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है और इसका फल भी आपके जीवन में तुरंत देखने को मिलता है।
इस दिन यानी कि नवरात्रि के अंतिम दिन, महानवमी के दिन अगर कोई व्यक्ति हवन करता है उसकी कई मनोकामनाएं पूरी हो सकती है। अलग अलग मनोकामना के लिए अलग अलग तरह के हवन किए जाते हैं। आप ये हवन खुद से भी कर सकते हैं, ये कोई ज़्यादा परेशानी वाली हवन नहीं है। या अगर नहीं कर सकते हैं तो किसी पंडित को बुलवा करके भी आप हवन करवा सकते हैं। जो आपकी कामना है, जो मनोकामना है, उसके अनुसार आप इस दिन हवन करवाएं, आपकी हर इच्छा पूर्ण हो सकती है। सबसे पहला चीज़ है, अगर आपके जीवन में धन की समस्या है, धन की प्राप्ति नहीं हो रही है, पैसे आपके पास टिकते नहीं है, तो आम की लकड़ी पर खीर से आपको हवन करना चाहिए। और हवन करते समय एक मंत्र है, ओम श्रीम श्रीये स्वाहा। इस मंत्र का जाप करते हुए आम की लकड़ी पर खीर से हवन करें, धन की समस्या आपके जीवन में एक ही दिन में दूर हो जाएगी। अगर आपको रोजगार या नौकरी नहीं मिल रही है, लाख कोशिश कर रहे हैं फिर भी नहीं मिल रही है, तो नवरात्रि के अंतिम दिन नीम की लकड़ी पर सरसों से आपको हवन करना चाहिए। और हवन का मंत्र है ओम शम शनिश्चराय स्वाहा। इस मंत्र से अगर आप हवन करते हैं तो निश्चित रूप से आपको नौकरी मिल जाती है। जीवन में कभी-कभी शत्रु बाधा और विरोधी भी आ जाते हैं, उनकी शांति चाहते हैं। कोई शत्रु, कोई विरोधी आपको बहुत परेशान कर रहे हैं और उसको आप शांत करना चाहते हैं, तो नवरात्रि का अंतिम दिन सबसे अच्छा मौका है। नीम की लकड़ी पर काले तिल से हवन करें और हवन का मंत्र होगा ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय बिच्चे स्वाहा। इस मंत्र से अगर आप नीम की लकड़ी पर काले तिल से हवन करते हैं तो कितना बड़ा भी शत्रु आपके जीवन में हो, वो एक दिन में आपका मित्र बन जाएगा। इसके साथ साथ अगर आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है तो नवरात्रि की अंतिम दिन, महानवमी के दिन आपको एक छोटा सा उपाय करना है, संतान प्राप्ति के योग बन जाते हैं। क्योंकि माँ देवी में इतनी शक्ति है कि एक दिन में आपके जिंदगी को बदल सकती है। संतान प्राप्ति के लिए आम की लकड़ी पर माखन मिश्री से हवन करें और हवन का मंत्र होगा ओम क्लीम कृष्णाय नमः स्वाहा। इस मंत्र से अगर आप नवरात्रि के दिन एक से आठ बार भी हवन कर लेते हैं तो समझिए संतान प्राप्ति की योग बन जाते हैं। अगर आपके जीवन में बहुत बाधा है और बाधा का नाश करना चाहते हैं या किसी विशेष कार्य की सिद्धि करना चाहते हैं तो आम की लकड़ी पर घी और दुर्वा से हवन करें और हवन का मंत्र होगा ओम गम गणपतिये नमः स्वाहा। इस मंत्र से अगर आप हवन करते हैं नवरात्रि के अंतिम दिन तो सारे बाधा का नाश होता है और आपको विशेष कार्य में सिद्धि भी प्राप्त होती है। हर कामना की पूर्ति के लिए आपको कम से कम एक से आठ बार आहुति देनी चाहिए। जो मंत्र मैंने आपको बताई है, कम से कम एक से आठ बार सारे कामनाओं की पूर्ति के लिए, जो भी आपकी इच्छा है, जो जिस तरह की आपकी कामना है, उस कामना के लिए आपको एक से आठ बार मंत्रों से आहुति देना है, तब जाकर आपकी कामना पूरी होगी। तो हवन का बहुत ज़्यादा महत्व है। हवन के साथ अगर आप कोई विशेष मनोकामना रखते हैं तो देवी इसको निश्चित रूप से पूरा करती है। और नवरात्रि का अंतिम दिन, महानवमी के दिन अगर ये उपाय किए जाए तो इसका फल आपको जीवन में तुरंत देखने को मिलता है। तो आज मैंने आपको बताया कि नवरात्रि के अंतिम दिन आपको क्या करना है ताकि जीवन की हर समस्या आपके जीवन से दूर हो जाए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों सगे संबंधियों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी नवरात्रि के अंतिम दिन इस उपाय को करके अपने जीवन को बदल सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।